महराजा रंजीत सिंग दे पुर्खे कोई बहुत वड़े जिमेदार नहीं संग ते सरदार बुदा सिंग दसवे गुरू गुरू गोबिन सिंग जी दी फौज इच शामल संग क्या जानदा है कि एना लड़ाईयां विच सरदार बुदा सिंग दे जुसे उते तलवारां दे ती फाटसन ओ अपनी बहादरी कारण सुकर चकियां मिसल दा सरदार बाण गया ओधी कोड़ी विसी जिदे उते बै के सरदार बुदा सिंग ने कहीं वार जेलम चना ते रावी पार की थे असलाम लेकुम जी अदाब साथ सिरिया काल आज दी एपिसोड इच मैं महराजा रंजीत सिंग दे पुर्खां ते खांदानी पछोकड बारे तोडेनाल गाल बात करांगी महराजा रंजीत सिंग दे पुर्खे कोई बहुत वड़े जिमेदार नहीं सन औना वेले दे नाल नाल हर पक्खी अपने आपनों ताकतवर बनाया महराजा रंजीत सिंग दा पड़दादा सरदार बुदा सिंग सी एक मेनत करन वाला किसान सी बुदा सिंग ने सत्वे गुरू हर राई जीदे जमाने वीच सिख तरम अपनाया ते फिर सिख की वचारां अते मान मर्यादा ते चल दे हो गुरू को बिन सिंग जीदी फौज दा हिस्सा बाण गया कुछ तरीक दाना बुदा सिंग दाना बुद सिंग लिखे है पर सोन लाल ने ऐस बारे वाजिया लिखे है कि उस दाना बुदा सिंग सी सरदार बुदा सिंग बहादर मनुक सी अते ओस ने गुरू को बिन सिंग जी ते बंदा सिंग बहादर नाल राल के लडाईयां वेच हिसा लेया क्या जानदा है कि एना लडाईयां वेच सरदार बुदा सिंग दे जुसे उते तलवारां दे ती फाटसन ओदी एक कोड़ी वी सी जिदानाउं देसी सी जिदे उते बैके सरदार बुदा सिंग ने कहीं वार जेलम चना ते रावी पार की ते 1718 विच जद बुदा सिंग दी मौत होई उस दे दो पुतर सन एक दाना सी चंद सिंग जद के दूजे दाना सी नोज सिंग नोज सिंग 1789 विच नवाब कपूर सिंग दे नाल राल के एमद शाब दाली दे खलाफ लड़या नोज सिंग 1792 विच मजीठिया नेड़े अफगाना ना लड़दा होया मारया गया नोज सिंग दे चार पुतरां विचूं सब तू वड़दा चड़त सिंग सी ओ अपनी बहादरी कारण सुकर चकियां मिसलदा सरदार बाण गया की चड़त सिंग एक बलवान मिसलदार सी एदा जवाब है अपने प्योदादे दे पेंड़ दे ना आते चड़त सिंग ने मिसलदा ना सुकर चकियां रखया पर उस ने अपना हेट कौाटर गुजरावाला नू बढाया एमनाबाद दे गुवर्नर अते खाजा अबैद उलादे खलाफ ओधियां लड़ाईयां ओधिशान इच वदा कीता चड़त सिंग दी छे सत किले पोएं सी पर उस ने छेती, वजीराबाद, रामनगर, सेालकोट, रोतास, पिंडदादन खान ते पोठो हारदे इलाके अपने कंट्रोल इच लेले उस दी मोध मगरों ओदा दस साला पुत्तर महां से मिसलदार बनेया सरदार चड़त सिंग्दी का राली माई देसा बड़ी अकलमान ते जीदार बीबीसी उस ने अपने पुत्तर महां सिंग्दा व्या जिन्द दे राजा गजपत सिंग्दी ती राज को नल करवा दिता ऐस नल फुल्कियां मिसल दिया हमदर्दियां सुकर चकियां मिसल दे सरदार नल हो गई या महां सिंग भी चड़त सिंग दी तरह बहातर सी उस दिया कुछ फटुहाद दी गल करते है महां सिंग ने नूरुदीन बामे जई नू हरा के रोतास दे दुबारा कबजा कार लिया फिर उसने लोहारा दे शेर कोटली लोहारा नू फता कार लिया फिर महां सिंग ने सुकर चक्यां मिसल दे पुराने दुशमन रसूल नगर दे पीर मुहमध चठा नुं हराया अते रसूल नगर दा ना राम नगर कार दिता फिर चठेयां दे पिंड अली पूरनू अना कुलू खोके अपने कबजे विच कार लेया ते उस दाना अकाल गड़ कार जिता एना जिता मगरों महां सिंग दी ताकत अते दौलत इच वादा होया उस ने पिंडदादन खान इच पूरी तरह पैर जमाल है अते साइवाल ते इसा खेल नूमी फता कार लेया एस मगरों उस दे हत बहुत दौलत आई एस तारह सो ब्यासीदा साल सी जदो महां सिंग ने जम्मू दे इलाके विच अपना पैर पाया जम्मू तो महां सिंग दे हत माया लगी एस मगरों सुकर चखियां मिसल दे सरदार बलवान हो गए प्रोफेसर जे एस गरेवाल लिख दे के सुकर चखियां मिसल दे चड़त सिंग ते महां सिंग ने ना सिरफ अपने इलाके वड़े की ते सब वो बहुत सारी तन दौलत जमा कीती पोटली लोहारा दे बंदूख खाने पिंडदादन खान दियां जमीना ते नमक दियां काना नाल सुकर चखियां मिसल दे सरदार बलवान हो गए एंज किया जा सकता है के महराजा रंजीत सिंग ने एक दोलत मांद कारिच आख खोली कनया मिसल दे सरदार जै सिंग महां सिंग दी वद दी होई ताकत अते दोलत पारों निराश रेंदा सी एंज दोना मिसला वचकार एक लड़ाई होई जै सिच कनया मिसल दे सरदार जै सिंग दा पुतर गुरबख्ष सिंग मारे गया ऐ दुश्मिनी गुडी हो गई पर अग्गे जाके रिष्टेदारी विच बदल गे एपरल 1790 विच महा सिंग बिमार हो गया ते ओस दी अचानक मौत हो गई महा सिंग ने सुकर चकिया मिसल नू ताकतवर बना आदिता सी ओस दी मोत मगरों हून महराजा रंजीत सिंग कल्ला वारस सी अपनी आणवाली वीडियो विच मैं महराजा रंजीत सिंग दे बचपन जवानी ते ओधी तरबियत बारे कालबात सांजी करां